जी हाँ, सैर करने के बाद तो भूख लगेगी ही, तो आइए हम बनाते हैं एग और ब्रेड स्लाइस का नाश्ता। बहुत ही लाजवाब बनता है ये, कुरकुरापन तो बस इनका पूछिए ही मत। देखिए बहुत ही प्यारा रंग। तो आइए शुरू करते हैं। शुरू में ये मैंने छः अंडे लिए हैं दोस्तों, आप कम या ज़्यादा अपने परिवारजनों के मुताबिक कर सकते हैं। इनको हम कद्दूकस कर लेंगे और बड़े जो हमारे छिद्र हैं उससे ही करना है ताकि थोड़े बड़े-बड़े टुकड़े हों। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पौना चम्मच छोटा सौंफ, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, चाट मसाला लगभग एक छोटा चम्मच और काला नमक, जिसे हम रॉक साल्ट भी बोलते हैं, काला नमक ही लें दोस्तों। ये एक लहसुन की कली ली थी मैंने, बारीक टुकड़ों में इसे काट लिया मैंने। उसके बाद आधी प्याज, ज़्यादा प्याज ना डालें, बारीक टुकड़ों में। उसके बाद हरा पुदीना के पत्ते, जिससे महक बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। ये चिली फ्लेक्स यानी लाल मिर्च के बीज, ज़्यादा तीखे नहीं होते, इनसे कुरकुरापन जो है काफ़ी बढ़ जाता है, तो यह ज़रूर डालें। ये थोड़ा सा मैं डाल रहा हूँ हरा पुदीना का पाउडर। उसके बाद लाल मिर्च पाउडर, इसे कम या ज़्यादा आप अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं और इसे अच्छी तरह मिलाएं। इसमें हम चीज़ स्लाइस भी डालेंगे। स्लाइस के हम छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे, आप छोटे बड़े जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं। और इनको हम अपने इस मिश्रण में मिलाएंगे।
डालकर अच्छी तरह मिला लें ताकि अच्छी तरह मिल जाए और स्वाद में चार चांद लग जाएं। उसके बाद हम एक स्लाइस लेते हैं। इनको, इनके किनारों को मैंने काट लिया है चारों तरफ से और इसे अच्छी तरह से हम बेलेंगे, बिल्कुल चपाती की तरह, रोटी की तरह, और कोई ऐसा छिद्र ना रह पाए, ताकि हम जब इसे तेल में तलेंगे तो तेल अंदर ना जाए। कुछ इस तरह, बहुत ही बढ़िया। इसके बाद हम लेते हैं मैदा। लगभग आधा बड़ा चम्मच मैंने मैदा लिया है। इसमें पानी मिलाएंगे, अच्छी तरह मिलाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालें, एकदम ज़्यादा ना डालें, और अच्छी तरह से मिलाएं। अच्छा हमारा पेस्ट बन गया है, देखिए। उसके बाद जो हमने ब्रेड लिया था उसमें हम अपना यह अंडे का मिश्रण डालेंगे। बहुत ही प्यारी खुशबू। सारा, सारी तरफ ना डालें, आधे हिस्से में ही डालें और इसी तरह हल्के हाथों से हम हमारा जो मैदा का पेस्ट है वह इसके चारों तरफ लगा देंगे। ऐसे देखिए इस तरह, ताकि जो हमारे कोने हैं वह चिपक जाएं और तेल अंदर ना जाए। बिल्कुल हल्के हाथों से लगाएं और उसके बाद हम इस तरह इसको तिकोनी शेप देंगे। आप कोई भी शेप दे, दे सकते हैं। देखिए, और इसको हम साइड में रख देते हैं। फिर मैं दूसरी तरह से इसे बना रहा हूँ। इस दफ़ा जो मैं चौकोर बनाऊंगा, तिकोना नहीं, हम इसे sandwich ही कहेंगे। साइज़ तो हम किसी भी तरह का बना सकते हैं। इसके चारों तरफ हम यह मैदा का पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद तेल हमारा गर्म हो चुका है। उसमें सिर्फ फ्रेंड्स ध्यान रहे, बिल्कुल दो या तीन सेकंड तक ही हमें इसमें रखना है। और जहाँ तक हो सके आप बटर का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि जलने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है। यह हमारा दूसरा चौकोर sandwich बहुत ही लाजवाब। तेल को इसके ऊपर की तरफ से भी डाल दें ताकि कच्चा ना रह पाए।
इसे एक बार पलट दें। देखिए बहुत ही प्यारा रंग और कुरकुरापन तो जो है इसमें वह तो बहुत ही ज़्यादा आएगा। तेल को हमें अच्छी तरह से इसमें से निकाल देना है। तेल अंदर जाने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती है, इसलिए जहाँ तक कोशिश हो सके बटर में ही बनाएं। उसके बाद किसी प्लेट में रखकर इस पर हम नैपकिन से, पेपर नैपकिन है हमारा, उससे तेल अच्छी तरह निकाल लेंगे और ये हमारा sandwich तैयार। तो मिलते हैं दोस्तों अगली रेसिपी में।